इंदोर शहर के छेत्र सर्वटे से गंगवाल की सड़क को लेकर निगम द्वारा की जा रही कारिवाही की तहट आज एक घंटे के भीतर मचली बजार में बाधक निर्मान को निगम तोड़ने जा रहा है जानकारी मिली कि सबसे पहले कलाली को तोड़ा जाएगा उसके बाद जिन निर्मान बिल्डिंगों पर कोट स्टे नहीं है उन्हें भी तोड़ कर अतिक्रमन मुक्त किया जाएगा जानकारी मिली कि मचली बजार अतिक्रमन कारिवाही की दोरान बाडगंगा टी आई तारेश सोनी की पैर पर पोकलिन चड़ी जिनने तुरंत उप्चार के लिए स्पिताल पहुचाया गया इन दौर से गफार खान की रिपोर्ट वाड़ा ब्लॉक के ग्राम डुंगरिया में एक विशाल जनसभा को संबोधि करते हुए कमलनात ने कहा कि प्रदेश वद देश की जनता ने जब जब अपनी प्रमुक मांगों को भाजपा सरकार के सामने रखा है उन्होंने समस्याओं के समधान की जगा जनता को एक नया नारा थमा दिया है पिछले चौदा सालों में प्रदेश की मुख्यमंत्री ने साड़े साथ हजार घोशनाय की लेकिन कितनी घोशनाय पूरी हुई इसका कोई हिसाब नहीं इसलिए यह जरूरी हो गया है कि मामा जब भी आए जनता को पूरा का पूरा हिसाब दें आगे की आगे देखी जाएगी सांसत ने ग्राम डुंगरिया के नागरी को से मिल कर प्रसनता व्यक्त करते हुए कहा कि विगत 37 वर्षों में सभी के सहयोग से चिंदवाडा का विकास हुआ है और यह सिलसिला सदैव बना रहना चाहिए इसके अलावा हर्रई विकास खंड के ग्राम सौंधनी में आयोजित जनसभा में कमलनात ने कहा कि जिन्हें देश वा प्रदेश चलाना नहीं आता उन्होंने मुई चलाना सीख लिया है और जूटी घोशना और जूटे वादों से जनता को गुम्रा करने में जुट गए है सांसत ने बटका खापा में भारिया बहुमूल ग्राम चिलक में आयोजित जनसभा की दोरान कहा कि जिला सहित प्रदेश के किसानों को इसाथ धोका अन्यायव अपमान हुआ है भावांतर के फेर में सेकडो किसानों ने आत्महत्या की परंतु स्वयम को किसान का पुत्र कह जने वाले प्रदेश के मुख्य मंत्री का दिल नहीं पसीजा चिंद्वाडा से पवंचौरिया की रिपोर्ट सके इंडिया तरह तरह के इन हुए बारा मारे तिये अब कोई दुजचन इंडिया वाला है कोई यहां स्टेंड़ापिंडिया वाला है यह कलाकारी की दाज दिए उज्जेन के सूप्रसिद कथा वाचक पंडित सुलप शान्तू गुरु द्वारा सामाजिक न्याय परिसर में राम कथा की जा रही है जिसमें हजारों की संख्या में ध़क्तों की भ्योड उमड रही है इस उपलक्ष में आयोजग बाबा बाल हनुमान वकाटू शाम पारिमार्थिक प्रस्ट की ओर से सथा वाचक शी सूलप शान्तू गुरु द्वारा सिटी प्रेस क्लब के पदाधिकारियों का सम्मान किया गया अध्यक्ष संबीत मौता ने आयोजगो और सुलप शान्तू गुरु महराज का आभार ब्यक्त किया उज्जेन से शकील खान की रिपोर्ट जानी शान्ती गुरु जी द्वारा आयजित राम कथा का आयजना किया गया है इसमें नव गठी सिटी प्रेस क्लब के पदाधिकारियों का और कारी काईनी का सम्मान रखा गया था कथा वाचक जानी गुरु द्वारा उसके लिए मैं सिटी प्रेस क्लब के अध्यक्ष होने के नाते आभार विक्त करता हूँ दन्यवारा चिन्दवाडा जिले की जन्पत पंचायत बिचुआ के सभाक अक्ष में एक दिफसी सापता ही आयरन कारिशाला का आयोजन किया गया जिसमें स्वास्त विभाग की अधिकारियों द्वारा विकास खंड समस्त प्रात्मिक एवं आधिमिक शाला में पदस्त सिक्षकों एवं विद्यार्थियों को राष्ट्री आयरन दिवस प्लस इनिशियेटिव और राष्ट्री क्रमी नाशन एवं राष्ट्री बाल स्वास्त कारिक्रम की विस्त्रत जानकारी दी गई बीमो डॉक्टर निले सिद्डाम ने बताया कि मध्यप्रदेश शाषन निर्देशानुसा 10 फरवरी को 18 वर्ष तक के प्रती एक बच्चे को आयरन की गोली निशिल्क प्रदान की जाएगी जटल रोग कमध्य प्रदेश शाषन निशिल्क ओप्रेशन सरकार द्वारा कराये जाएगा शिन्वाडा से पवन्चौरिया की रिपोर्ट बच्चों में खुन की कमी एवं अन्य जो विमारिया होती है इसके लिए स्वास्ति भाग से संपर करने के लिए भी आउगत राक्सा बुद्वारास आउगत कराये गया एक 2018 को विकासखंड विश्वा में राश्तिय आयरन प्लस इनिसेटिव एवं दी वार्मिंग दे 10 फर्वरी की साथ में पल्स पूल्यों 29 जन्वरी 28 जन्वरी की कारिशाला रखी गई थी जहां पर संपुर्ण विकासखंड के संपुर्ण विकासखंड के सिक्षक प्रात्मिक एवं माध्यमिक के अमंत्रित किये गए थे जिनके दोरा जानकरी प्रदान की गई एवं उन्हें अपने कारिये के लिए बताया गया साथ में आरबीश के के डॉक्टर पंद्रे और डॉक्टर दुर्गेश मराथा एवं बी वर्माजी दोरा फूरे कारेक्रमों की जानकरी एवं 21 जन्वरी को जिला छिनवाडा में आयोजिट मुक्यमंत्रे सास्थ सेवा की जानकरी प्रदान के दी गई विश्नुगर्ड प्रखंड सह अंचल कार्याले के समक्ष जेबियम प्रखंड अध्यक्ष राजुश्रिवास्तव की अगवाई में विश्नुगर्ड जेबियम प्रखंड इकाई द्वारा विभिन जन्समस्याओं को लेकर एक दिवसी धर्ना प्रदर्शन दिया गया धर्ना को संबोधित करते हुए जेबियम के युवा मोर्चा हजारी बाग जिलाव पाध्यक्ष राजेंद्र मंडल ने प्रखंड विकास पताधिकारी को आड़े हांत लेते हुए कहा की ने अपने पद की गरिमा तक याद नहीं मंडल ने कहा कि विश्नुगड प्रखंड गई चिन समस्याओं का दंश झेलने को मजबूर है वही स्थानी विधायक के बारे में बताया गया कि इन में विकास कारिक करने की छमता नहीं दूसरी और हजारी बाखसांसाद धर्म के नाम पर वोड़ बड़ ओरने में माहिर हैं जे विएम एकी सूतरी मांगों के साथ धरने पर बैठी है इसमें मुख्य रूप से विश्नुगड खादी आपूर्ती में हो रहे काला बजारी चरुरत मंदों को व्रध्ध पेंशन ना मिलपाना शाचालय में हो रहे घोटाले विश्नुगण में प्रस्थावित आईटी आई कॉलेज को जल्द बनवाने की मांग शामिल है धरनकारिक्रम में बता और मुख्य अतिती जे विएम की केंदरी सचिवस मांडू विधान सभा प्रभारी चंदरनाद भाई पतेल माजूद रहे चतरा, कोडरमा, भुकारो, गिरीडी ए सब ननसी डूलेरिया में है और ननसी डूलेरिया में तिर्थिय वर्ग और चतुर्थ वर्ग कोई भी अपलाई कर सकता है पूरे देश के अंदर एक ही राज में दो तरह का अस्थानिया निती, राची, गुमला, लोहर दगा इन जिलों में जो अधिस्वुची तेरिया घोसित्या गया है वहीं के बेरोजगार आवेदन दे सकते हैं लेकिन इस जिला में पूरे देश का तो इस तरह से सरकार जो इसो दोहरी निती ला र रहा है और सब ऑट्सोरसिंग कंपनी को आप बलोक में भी देखेोंगे कि ओट्सोर्सिंग कंपनी जो inhali कंवा आगे है और यहां होस्पिटल में भी ऑच्वुची ये लोग अस्थाई करन की मांग नहीं कर सकेंगे इस तरह से बेरोजगारों पर एक तरह से सरकार जूर्म ढ़ाते जाने हैं दुमका जिले के जर्मुंडी प्रखंड अंतरगत बरमस्य पंचाय के उतक्रमित प्रात्मिक विद्याले दुमरिया बारा हिर्ना में पढ़ने वाले छात्र छात्राएं डोभा का गंदा पानी पीने के लिए विवश हैं यहां पहने वाले छात्रवा स्कूल के आसपास रहने वाले आदिवासी लगपा 50 लोग भी पिछले 5 वर्षों से इसी डोमा के पानी पर निर्भर हैं हर रोज जब बच्चे स्कूल पहुँचते हैं तो अपने स्कूल में किये गए बोरिंग को देखने के लिए वहां जाते हैं और सिक्षक से पूछते हैं कि चापा काल आज तक क्यों नहीं लगा क्या हमें उसी डोबा का पानी आज भी पीना होगा तो इस पर सिक्षक महौदे बोलते हैं कि उपर खबर कर दी गई है लेकिन सिस्टम ही नीचे से उपर तक अराजकता की दलदल में फसा हुआ है इसमें हम और तुम क्या कर सकते हैं सिक्षक की इन बातों को सुनने के बाद बच्चे अपने अध्यन में लीन हो जाते हैं गौर तलब है कि पहार पर आवेस्थित इस स्कूल का भुगोलिया है किसके चारो तरफ बड़े बड़े चटान और सामने रेलवे लाइन देव घर दुम का मार्ग गुजरा हुआ है पहाड पर होने के चलते गर्मी के दिनों में इस स्कूल की गर्मी भी बहुत अधिक बढ़ जाती है जिसके चलते बच्चों को पानी के आवशक्ता एक लीटर के बजाए पांच लीटर की हो जाती है ऐसी इस्थिती में जारखंड सरकार की इक्षा कैसे पूरी होगी आने तक यानि तकरीवन 6 माह से अधिक का समय गुजर जाने के बाद भी आज तक की इस्थिती जस्की तर्स बनी हुई है और 2013 से खराब पड़े विद्याले परिसर के चापा काल की अब तक मरमत नहीं की जा सकी ऐसे में दुमका जिरा सिक्षा पदाधिकारी का बयान की विद्याले बच्चों का मंदिर है इसे हर हाल में रखे स्वच्च का सपना कैसे पूरा होगा दुमका से धननजे कुमार सेंग की रिपोर्ट कहां जा रहे हो तुम लोग? पानी ले नै, इसको लोग पानी नहीं है कोनसा इसको परते हो? आप लोग यहीं से पानी लेते हैं और इसको क्या करते हैं आप लोग? डुबह, अच्छा, कौन सा स्कूल के विज़ार थी है आप लोग, इसकूल का नाम क्या है, इसकूल का नाम, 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 इसकूल क अभी तक टिक नहीं हुआ है थी नहीं हुआ है तो मेरा कहना है कि आप ने डिपार्टमेंट को कभी अवगत करा है इस समस्या से हाँ डिपार्टमेंट को तो आवगत करा है रिपोर्ट के अधार पर भी हर मेना रिपोर्ट भी देते हैं आपके स्कुल में जरूंडी के बिधायक बादल पतरलेक जी कभी आये हैं वही तो उनको ये बात बताए हैं बताए भी और अपने से भी देखा कि बच्चा थाली दौपा में धो रहा है पाने वहां का ले रहा था उवह देखा वह भी देखे तो वह बोले कि इसका समस्या निदान कराएंगे लेकिन अब तक नहीं हुआ देखते हुए जार्खन प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी अखिल भारतिय कॉंग्रेस कमिटी की निर्देश पर जार्खन सरकार की गलत नीतियों को देखते हुए जार्खन प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी अखिल भारतिय कॉंग्रेस कमिटी की निर्देश पर युवा अधिकार यात्रा का आयोजन किया गया इसका मुख्यमुद्धा ज्हारखण सरकार की वो रोजगार निती है जिसमें ज्हारखण के 11 जिलों को बाहर किया गया है जिन परसे ज्हारखण के मूल निवासी को उनके अधिकार नहीं मिल पाएंगे सारे पढ़े लिखे युवा जो जारखन में रहकर पढ़े हैं जारखन में रहकर काम करना चाहते हैं यहां नौकरी करना चाहते हैं पर वह नौकरी से वन्चित रहेंगे उसी 11 जिलों में से गोड़ा भी एक जिला आता है वक्ताओं ने कहा कि यह रोजगार नीती जो जारख वंड सरकार ने बनाई है भाचपा ने बनाई है उसका विरोध कर रहे हैं गोड़ा कॉंग्रेस कार्याले में कारिक्रम किया गया यह कारिक्रम जिला अध्यक्ष तीपिका पांडे की अध्यक्षता में किया गया अध्यक्रम जिलाओं की भी बात करें उनका विरोजगार पर बरावर का अधिकार है आपकी बातों से मुझे लगता है कि जिस उर्जाक की अपेक्षा यहां के लोग कर रहे थे और इस जात्रा के कॉन्विनर संजर्ज़त पुर्व मंत्री स्रीटियन तिरपाठी जी पुर्व विदायक राजे सरन्यन जी हमारे बीच में पुर्वत जिलाद धच जी Goda जिले की महा गधाना छेतर के बलियां के पास बुलेरो और साइकिल में जोरधा टकर हुई टकर में साइक्ल सवार की मौके पर ही मौथ हो गई और बुलेरो रोट पर ही पलट गई मौके पर इसकी सूचना महागमा थाना प्रभारी महादेव यादव को मिलते ही वह घटना इस्थल पर पहुँचे और शफ को अपने कबजे में लिया रतक की पहचान अभी तक नहीं हो पाई है घटना के बाद पुलेरो ड्राइवर भागने में कामियाब रहा चश्मदीदों का कहना है कि साइकिल सवार को बचाने के कारण वहन सडक पर पल्टा इसके बावजूद भी साइकिल सवार नहीं बच पाया गोड़ा से प्रिंस कुमारी आदव की रिपोर्ट उजयन जिले के बढ़नगर से रतलाम जा रहे पिकव वाहन का टायर फटने से वाहन अचानक पलट गया जिसमें तीन लोगों की मौके पर ही मौत हो गई घायलों को उजयन जिले चिकित साले में भरती कराया गया है घटना की सूचना मिलते ही पिलिस मौके पर पहुँची बताय जा रहा है कि सभी लोग मजदूरी करने के लिए रतलाम जा रहे थे उजयन से शकील खान की रिपोर्ट अचानक टायर फटने से राली पल्टी खा गई इन दोर में हुए बस हाथसे के बाद उजयन में देवास गेट व्यापारी एसोसियेशन एवं बस संचाल को द्वारा म्रत बच्चों की आत्मा की शांती के लिए कैंडल जलाकर वपुष्प अर्पिकर शद्धांजली दी गई इसी कड़ी में उजयन की टावर 54 थे डॉक्टर भीम राव अंबेडिकर की प्रतिमा पर आदर्श बालमी की महापंचायत द्वारा मुंबत्ती जलाकर दिवंगत बच्चों को शद्धांजली अर्गी गई इसमें मुख्य रूप से राजेंद्र बाली, सुरेंद्र गौसार, दयाराम नर्वाले, सुनील नागर वा समाच की वरिस्ट जन मौझूद रहे उजयन से शकील खान की रिपोर्ट इनदोर में जो बस दुरुघडना में जो इसकूल के बच्चे थान्त हुए न पर रहे तो उनकी सद्धान जली के लिए आत्नोशांती के लिए बगवान महंकाल से हमारी प्राफ्ना थी तोटके पीता माता-पीता को सक्ती इती प्रजान करे कि वह ए गडुगत घजना को स सबी देवास गेट के ही रहने वाले लोग है और सभी सेर्वास्यों के लोगों सबका सब्सक्राइब है अब जो दिल्ली पुपली की इस्कुल की बस दुरुगटना में जो निर्दोश बच्चे मारे गए थे उनको सर्दान जली देने के लिए आज आज आदर्शु वालिक म पंचात उज्जेन द्वारा बाबा के सिर्चवलों में आज हमने मोमबत्ती जला कर बाबा महकाल से प्रातने किये कि जो निर्दोश बच्चे मारे गए हैं उन्हें शर्गु नोक में अच्छी जगा इस्तार मिले साथ ही उन परिवार पर जो पहार जैसा दुखाया है उस से सहिन करने की शक्ति परदान करें नर्सिंगपुर जिले की तेंदू खेडा तहसील के नगर परिशत के वार्ड नमबर 14 जामन पानी में नील गाय जंगल से खेत में आई इस दोरान नील गाय एक हुए में जा गिरी जब वनवी भाग की टीम को इसकी जानकारी मिली तो ट मुखवर्द वारा सुचना दे गई कि एक नील गाय हुए में जर गया है तो इसको हम लोग ततकाल हमारी बनवास की पूरी टीम तेंदू खेडा जी सब लोग गये और उसको निकाला आराम से निकाल कर उसको देखा तो उसको कोई चोट ओड नहीं थी काफी भीग गया था उसको एक घंटे डिर घंटे रेस्ट देने के बाद उसको दिवज जंगाल में छोड़ा गया हुए पूरुष की हालत गंभीर बनी हुई है जिनका इलाज किया जा रहा है चश्म दीदों की माने तो ट्रैक्टर अचानक अन्यंतृत हो गया और खाई में जा गिरा घटना में 20 लोगों के घायल और 8 लोगों की हालत गंभीर बताई जा रही है जिनका इलाज जिला स्पिताल में किया जा रहा है नर्सिंगपुर से राजेश पटेल की रिपोर्ट जबलपुर शहर के सरदार बल्लब भाई पटेल वाट क्रमांग पांच रामपुर में नाली निर्माट कारे में हो रही देरी के विरोध में वाट पारशद ललिता इवं छेतरी जनता ने नगरनिगम कार्याले के कमिशनर कक्ष के सामने धरना प्रदर्शन किया इस दोरान छेतरी पारशद ललिता का कहना है कि रामपुर शापर में नाली निर्माट कारे को लेकर लगतार आवेदन देने के बावजूत कमिशनर वेद प्रकाश द्वारा कोई कारेवाही नहीं की जा रही नाली निर्माट किये जाने को लेकर लगतार नगरनिगम कार्याले के चक्कर काट रहे हैं फिर भी इस मामले को सुनने वाला कोई नहीं है बीते दिन नगरनिगम कार्याले में आम जनता के साथ छेतरी पार्श कमिशनर का दो घंटे तक इंतिजार करती रही फिर भी कमिशनर कार्याले में नहीं पहुँचे तब पार्शत ने आम जनता के साथ धर्ना प्रदर्शन प्रारंब कर दिया संबादात आभीजेंदर शुकला की रिपोर्ट वहां इतना मातम है कि वहां खड़ा नहीं हुआ जाता प्रमिक से यो कि बस्ती के बीच में हैं संकर संकर सर्दार बल्ला भाई पटेल से वहां बाट कमंग पास से हमारे यहां पानी बारिश के दिन में नाले का पानी पूरे घरों में बुस्ता है और पूरे नया गाह के जो पानी हमारे ही छेतर में आती है वारिश के समय में वह पानी के लिए हम बहुत तरीके से परिशान हो चुके हैं गरी मरी पहना है जितनी आई है उनको बहुत प्राब्लम है इसका निवाकरन करा जाए ज़रों जबलपुर शहर में बन रहे फ्लाइ ओवर की डिजाइनिंग हे तू सांसद राकेश सेंगे साथ इंजीनियर इंची कलेक्टर महेश चंदर चौधरी सहित समस्त पदाधिकारियों ने पैदल मार्च किया दमोनाका से प्रारंब हुई पैदल मार्च का उद्देश दमोनाका से मदर महल तक बनने वाले प्रदेश के सबसे बड़े फ्लाइ ओवर की डिजाइनिंग हे तूर निरिक्षन करना रहा जिसमें कलेक्टर महेश चंदर चौधरी ने बताया कि दमोनाका से मदर महल तक बनने वाले फ्लाइ ओवर की पहल की जा चुकी है एवं सरकार के समझ पदाधिकारियों के सयोग से फ्लाइ ओवर का निर्माण किया जाएगा समबादात अविजेंद्र शुकला के साथ वीरेंद्र सिंख रिपोर इन दोर शहर के छेतर सरवटे से गंगवाल की सड़को लेकर मशली बाजार अतिक्रमन कारिवाही के दोरान बाडगंगा टी आई तारे सोनी के पैर पर चड़ी पोक लेन घटना के घटना में घायल हुए बाडगंगा टी आई तारे सोनी को तुरंती उपचार हेतु अस्पताल पहुचाया गया जहां उनका इलाज जारी है महो के MCT छेत्र में सुभा Westwood स्कूल की बस और Desire स्कूल की बच्चों को ले जा रही स्कूल वेन में सीधी टक्कर हो गई जिसमें वेन में बैठे कुछ बच्चों को मामुली चोटे आई ज्याद रहे कि विगत दिनों DPS स्कूल बस हाथसे के बाद प्रशाशन सक्ती दिखा रहा है और इंदोर कलेक्टर ने स्कूल वेन एवं आटो पर प्रतिबंध लगा दिया है जिसके चलते महू ट्राफिक पुलिस अधिकारी नरेंदर शुकला ने भी कारिवाही की और स्कूल की सभी वेन वा आटो गाडियों के चालान बनाए